Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जब किसी भी पावर का इस्तेमाल एक्सेस हो जाता है तो उस पावर का इफेक्टिवनेस भी खत्म हो जाता है। ऐसा ही हमें कुछ देखने को मिल रहा है Russia के केस में, जहां पे European कंट्रीज और यूएस के द्वारा मल्टीपल sanctions लगाए गए Russia के ऊपर, और उनको ये उम्मीद था कि इन सब सैंक्शन से Russia की economy डिक्लाइन कर जाएगी। एज अ रिजल्ट ये पॉसिबिलिटी बनता हुआ दिख रहा था उनको कि व्लादिमीर पुतिन और Russia उनके सामने घुटने टेक देंगे, लेकिन ठीक इसका विपरीत होता हुआ दिख रहा, जहां पे ये मालूम पड़ रहा कि Russian economy पहले से कहीं ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही है और उसके बाद बहुत सारे ऐसे European कंट्रीज हैं उनके कंपैरिजन में भी Russian economy का जो रेट ऑफ ग्रोथ है वो भी अच्छा है। क्या है ये पूरा मामला, इसको हम जानेंगे, मगर आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। इनका नाम है हैरियट और ये यूके के पार्लियामेंट में एक senior most member of parliament है और साथ में ये ट्रेजरी कमेटी में भी मेंबर हैं। रिसेंटली इन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि Russian economy बहुत सारे European कंट्रीज के economy के हिसाब से इनका रेट ऑफ ग्रोथ भी काफी अच्छा रहने वाला है। साथ में इन्होंने ऑफिशियली इस चीज को भी माना कि जो सोच के Russia के ऊपर sanctions लगाए गए थे वो सारे के सारे बेअसर होते हुए दिख रहे हैं। और उससे भी बड़ी बात है, इस चीज को रिसेंटली आईएमएफ के द्वारा एक फॉरकास्ट रिलीज किया गया जिसमें यह बताया गया कि Russia की economy 3.2% के हिसाब से बढ़ने वाली है, जो कि यूएस, यूके, जर्मनी, फ्रांस इनसे ऊपर रहने वाला है। अब आप इस चीज को सोच के देखिए कि जो देश किसी दूसरे के ऊपर sanctions लगा रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि उनके द्वारा जो sanctions लगाया जाएगा उसके कारण सामने वाला देश का इकोनॉमिक सिस्टम पूरा कोलैप्स कर जाएगा और वो देश मेरे सामने आके घुटने टेक देगा। लेकिन ठीक इसका विपरीत हो रहा, जहां पे कनाडा, यूएस, जर्मनी ये सोच के कुछ और बैठे थे और व्लादिमीर पुतिन कम से कम 30 से लेके 35 देशों के साथ वो डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट में है। भले Russia का वॉर यूक्रेन के साथ हो रहा हो, लेकिन यूक्रेन को जितने देश सपोर्ट कर रहे हैं, अगर आप उसका लिस्ट निकालेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि अप्रोक्सीमेटली 30 से 35 देश यूक्रेन को मोर और लेस तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं। अब क्योंकि Harriet Baldwin एक ट्रेजरी डिपार्टमेंट के भी मेंबर है, तो इनको इसी साल के फरवरी के महीने में एक टास्क दिया गया था जहां पे इनको ये कहा गया था कि आप एनालाइज करें चीजों को कि जो Russia के ऊपर sanctions लगाए गए हैं उसका कोई असर हुआ भी है कि नहीं हुआ। तो उसी चीज के बारे में ये कहती हैं कि ऐसा लगता तो नहीं है कि जो sanctions लगाए गए थे Russia के ऊपर उसका कोई असर भी हुआ है। कितनी बार क्या होता है ना कि कोई प्लान, कोई आइडिया ऑन पेपर्स काफी अच्छा लगता है, लेकिन उस चीज को जब आप ऑन ग्राउंड में एग्जीक्यूट करते हैं तो वो एक सुपर फ्लॉप आइडिया की तरह निकल के आता है। अब जब हम सुनते हैं कि यूके ने Russia के ऊपर कोई sanctions लगा दिए तो हमें ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा यूके उस डिसीजन के साथ में है। लेकिन हम एक बात भूल जाते हैं कि जो बिजनेसमैन होते हैं, चाहे वो यूके के हो, चाहे वो इनफैक्ट पाकिस्तान के हो, चाहे वो इंडिया के हो, इनका ऑब्जेक्टिव एंटायरली अलग होता है। Russia का डोमिनेंस ऑयल और नेचुरल गैस में पहले भी था और आज भी है। आप इस चीज को समझिए उस बिजनेसमैन के पर्सपेक्टिव से जिनका काम ही क्रूड ऑयल को ट्रांसपोर्ट करना है। तो भले वो किसी भी देश का रहे, अगर उसका बिजनेस इंपैक्ट होगा तो कहीं ना कहीं वो कोई ना कोई रास्ता निकाल के आएगा जिसके कारण उसका बिजनेस चलता रहे। अब कितनी बार क्या होता है ना कि हमारे पर्सनल जिंदगी में भी कोई ऐसा मुश्किल होता है जो अपने इनिशियल डेज में काफी परेशान करता है, लेकिन वो अगर परेशानी काफी दिनों तक रह जाता है तो हम उस चीज से बहुत हद तक यूज टू हो जाते हैं। तो इसी तरीके से Russia भी यूज टू हो गया, या कह ले बहुत हद तक चाइना या ईरान भी यूज टू हो गया है, जहां पे इनिशियल डेज में कुछ तो परेशानी डेफिनेटली रशियन इकोनॉमी को हुआ, लेकिन उसके बाद कहीं ना कहीं कोई ना कोई रास्ता निकल के आ गया जिससे कि रशियन इकोनॉमी दोबारा से ऑन ट्रैक पहुंच जाता है। So primarily Russian cargo ship को टारगेट किया गया था, जहां पे यह कहा गया था कि उस कंपनी के कार्गो शिप के साथ आप बिजनेस नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप शिपिंग इंडस्ट्री को थोड़ा सा इन डेप्थ पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि शिपिंग इंडस्ट्री को जानबूझ के काफी कॉम्प्लिकेटेड बना के रखा गया है, या यूं कह ले कि सिस्टम में एक जानबूझ के लूप होल को रखा गया है, जहां पे उस कार्गो शिप का ओनरशिप किसी और के पास होता है, रजिस्टर्ड किसी और देश में होता है, फ्लैग किसी और देश का इस्तेमाल करता है। तो मोर और लेस उसमें इतने कॉम्प्लिकेशंस, उसमें इतने हौच-पौच रहते हैं कि वो कहीं ना कहीं एक बहुत ही परफेक्ट रास्ता देता है उस इंडस्ट्री के बिजनेसमैन को कि वो आराम से नियम कानून के साथ खेल सके और अपने बिजनेस को कंटिन्यू कर सके। और उसके बाद फरवरी 2022 से Russia और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू होता है। वहीं पे डायरेक्टली यूके Russia से दिसंबर तक ऑयल परचेस कर रहा था। कहने का मतलब है कि इस वॉर के पहले भी ऑलमोस्ट सारे European कंट्रीज बढ़ चढ़कर रशियन ऑयल और रशियन गैस ले रहे थे। तो इसका ये मतलब होता है कि European कंट्रीज और Russia के बीच में एक फुल फ्लेज ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम कह लें या एक वेल कनेक्टेड इंफ्रास्ट्रक्चर था। उसी बीच एक नया सिस्टम का इजाद होता है जहां पे भारत, चाइना Russia से क्रूड ऑयल परचेस करता है और भारत में उस क्रूड ऑयल को रिफाइन करके फिर दोबारा से वेस्टर्न कंट्रीज को भेज देता है। तो इसमें ऐसा होता है कि जब कोई देश किसी भी देश का क्रूड ऑयल को अपने देश में रिफाइन कर लेता है तो उससे जो पहले वाला देश था उसका ओनरशिप खत्म हो जाता है। तो कहने का मतलब है कि भारत चाइना के ऊपर जानबूझ के रशियन ऑयल को परचेज करने के ऊपर एक पॉइंट के बाद दबाव नहीं बनाया गया, क्योंकि अगर ऐसा होता तो इसका असर भारत को भी होता और इससे कहीं ज्यादा जो असर था वो European कंट्रीज को भी होने वाला था। ऐसे आपको मल्टीपल आर्टिकल्स मिल जाएंगे जो आपको एक प्रॉपर मैप के थ्रू आपको समझा रहा कि किस तरीके से Russia से क्रूड ऑयल भारत पहुंचा, भारत के ऑयल रिफाइनरी में वहां पे रिफाइन हुआ, उसके बाद से दोबारा फिर European कंट्रीज तक पहुंचा। तो कहने का मतलब है कि European कंट्रीज को ये सारे जो ट्रांजैक्शन थे ऑयल के वो सारे उनको मालूम थे और ये सारे के सारे जो ट्रांजैक्शंस थे उन सबको वो परमिट भी कर रहे थे। तो इस चीज से हमें ये भी आइडिया लगता है कि इस पूरे वॉर में अगर सच में कोई लूजर निकल के आ रहा तो वो यूक्रेन निकल के आ रहा। जब मैं यूक्रेन कह रहा हूं तो मैं वहां के कॉमन सिविलियंस को नहीं बोल रहा हूं, लेकिन वहां के जो लीडर्स हैं वो जिस तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज के हाथ में कठपुतली बन गए, as a result more और लेस European कंट्रीज की इकोनॉमी तो चल ही रही है, लेकिन जिस तरीके से तबाही यूक्रेन में हुआ है उस तबाही से यूक्रेन कैसे निकलेगा और कितने उसमें पैसे खर्च होंगे ये कह पाना बेहद मुश्किल है। उसके बाद अगर कभी समय मिले तो आप पढ़िएगा कि किस तरीके से लंदन को लंदन ग्रेट कहा जाना शुरू हो गया है, क्योंकि जिस तरीके से यूके में प्रॉपर्टीज को रजिस्टर करना आसान है, ये कहीं ना कहीं इस लूप होल को भी फिर फिर जानबूझ के डिजाइन किया गया है ताकि रशियन ओलिगार्क अपने पैसे को यूके में लाके इन्वेस्ट करें, जिससे यूके की इकोनॉमी है वो चलते रहे। तो इन अ वे अगर हम कंक्लूड करें तो अगर किसी भी पावर का इस्तेमाल हद से ज्यादा होता है तो उस पावर का क्या लूप होल है वो भी सामने आ जाता है। और उससे भी बड़ी बात कि अगर दो देशों के बीच में किसी भी बात को लेके अगर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा तो कोशिश किया जाए कि उसको बायलैटरल तरीके से रिजॉल्व किया जाए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.